हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बेक टू माई चैनल, आज के वीडियो में मैं आप सब को स्लीप्स का बहुत ही प्यारा साथ डिजाइन बताने वाली हूँ, तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं, देखिए मैंने ये कुर्टा लिया हुआ है, जिसकी मेरी फुल स्लीप्स थ दे सकते हैं और आप उसे रियूज कर सकते हैं, तो सबसे पहले मैं इसकी सिलाई को खोल लूँगी, आप अकर ब्लाउस भी लेंगे तब भी आपको सिलाई को खोलना पड़ेगा, सबसे पहले आप अपने स्लीप्स को हटा दीजेगा, अंदर की तरफ ऐसे किसी टूल्स की ह सबसे या फिर बड़ी सूई लेके आप इसे हटा दीजे, और ध्यान से हटाएगा कि कहीं से कपड़ा फटे नहीं, देखे मैंने इसे हटा लिया है, आप देखे जो ये आपका स्लीप्स बच रहा है, इससे आप किसी की पाइपिंग बना सकते हैं, या तो फिर आप किसी मे आप कहीं पे भी अटेज कर सकते हैं, आप देखे मैंने ये कपड़ा लिया हुआ है, ये ब्लैक कलर का कपड़ा है, क्योंकि मेरी कुर्ते पे ब्लैक कलर का इसमें डिजाइन बनी हुई है, तो मैंने इसमें ब्लैक कलर का कपड़ा लिया हुआ है, आप अपने ब्लाउज य इसके बाद आप इसे ही रखके अपने दूसरी स्लिप को cut कर सकते हैं तो सबसे पहले आपको पहली एकली स्लिप कट करनी है कि इस देखित इसकी नुराही है वह 16 फेह और जो इसकी लंबाई है वह 20 फे यह देखे 20 इंच है यह अब देखे अगर हम दोनों स्लीव एक साथ कटी कर रहेंगे तो हमारा बहुत सारा कपड़ा वेश्ट हो जाता है इसलिए मैंने पहले सोचा कि पहले मैं एक स्लीव कट करके दिखा दो अगर आपको दोनों स्लीव एक साथ कट करनी है तो सबसे पहले आप इसे paper पे cut कर लीजेगा देखिए मैंने यहाँ पे कपड़े को four fold कर दिया है और जो हमारा extra कपड़ा है वो मैं अभी इसे cut नहीं कर रही हूँ मैं इसे बात पे cut करूँगी सबसे पहले हम अपना armhole को measure करेंगे यह देखिए मैं अंचे tape से अपने armhole को खीसते हुए इसे नाप लेंगे तो यह हमारा 9 inch है अब 9 into 2 18 हो गया और 18 भी हम 6.2 से divide कर देंगे तो जितना भी आपके आस्तीन हो आप मतलब जितना armhole हो आपका आप उसे 6.28 से divide कर दीजेगा देखिए जैसे मैंने आपको marking करना बताया कि मैंने पूरे पे 2.91 पे marking कर दीए और यहाँ पे हमें अपना एक circle ब्रहा लेना है यह देखिए मैंने पूरे पे इसको all over marking कर दीए आपको अपने इंची टेप को उपर साइड पे रखना है और हमारा यह देखिए 8 inch है अब 8 inch पे मैं पूरा इंची टेप को उपर के साइड ऐसे ही पकड़े रहूँगी और नीचे साइड 8 inch पे पूरे पे all over marking कर दूँगी यह देखिए ऐसे आपको पकड़े रहना है और नीचे अपने इंची टेप को खुमाते चले जाना है यह हमारी umbrella sleeves की cutting होती है अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक subscribe नहीं किया हो तो please मेरे चैनल को subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा आपको ऐसे ही वीडियो देखने को मिलते रहेंगे आप में जो marking की थी इसे हमें पूरे पे circle का बना लेना है अब देखे मैंने इसे cut कर लिया है यह हमारी ध्यान दीजेगा यह हमारी एक sleeves की ही cutting है अब देखे मैं इसे open कर लूँगी और open करने के बाद मैं देखे इस पर क्या करूँगी जो हमारा यह part जहां आपने इसको कपड़ा attach किया था इसे हम नीचे side में रखेंगे मतला हम अपने underarms के side इसको attach करेंगे और यह हमारा center का sign है जो मैंने आपको बताया था अब इसके बाद आपको ऐसे ही से fold करना है अगर आपके पास कभी भी कपड़ा कम हो तो आप इसे ऐसे attach कर सकते हैं और इसके पास जो हमारा saliva वाला part है इसे आप नीचे के side कर दीजेगा जैसे हमारा underarms के नीचे हम इसे कर देंगे और solar के side हमारा जहां पे सही part है मतलब जहां पे हमने कोई कपड़ा जफाइन नहीं किया है उसको attach करेंगे अब देखिए आपको इसे ऐसे रख देना है इसके बाद देखिए हम यहाँ पे क्या करेंगे इसको पहले तो हम इसको four fold करेंगे पहले मैंने एक fold लगाया था इसके बाद फिर से मैं इस पे एक fold और लगा दूँगी यह देखिए हमारी एक slips थोड़ा सा नीचे है और एक slips थोड़ा ऊपर है अब देखिए उसी तरह चैसे मैंने आपको बताया था 2.91 जो हमारा आया था हमारा मतलब 18 इंच पे जो हमने 18 को 6.28 से डिवाइड किया था हमारा 2.91 आया था मैं आपको पहले इसकी मारकिंग बता चुकी हूँ इसी तरह हम यहाँ में फिर से मारकिंग कर लेंगे और इसके बाद मैं इसे कट कर दूँगी मेरी यह sleeps की कटिंग कप्लीट हो चुकी है यह हमारा नीचे का साइड रहेगा और यह हमारा ऊपर के साइड रहेगा और ऐसे पकड़के हम इसे ऐसे मोड़ देंगे इसके बाद यहाँ पे मैं यहाँ पे एक मारगें कर दूँगे जिससे आपको यह पता चले कि यह हमारा सोल्डर का साइन है और यहाँ पे हलका सा कट लगा दीजे जिससे आपको बार-बार नापना नहीं पड़ेगा आप देखें यहां से हम नीचे भी वही चीज करेंगे नीचे मैने कट लगा दिया है यहापको याद रहेगा यह हमारा अंडर आम्स के नीचे का है अब देखें यहापे जो मैंने निशान लगाया है यह हमें यहां से अपना solder जॉइन करेंगे आपको यहां पे फोल्ड करना है या तो आप यहां पे पीको करा सकते हैं या तो फिर आप इसको सिंगल फोल्ड पहले कर लेंगे देखिए मैं आपको सिंगल फोल्ड करके दिखाती हूँ आप एक साथ इस पर डबल फोल्ड नहीं करिएगा नहीं तो आपकी आस्तीन अच्छी नहीं लगेगी अगर आप पॉसिबल हो तो आप पीको करा लीजे वो ज़दा बेटर रहता है या फिर आप यहाँ पे कोई लेस अटेच कर सकते हैं लेकिन मैं यहाँ पे मेरा सूट कॉटन का है तो मैं यहाँ पे कोई भी लेस अटेच्छ नहीं कर रही हूँ और पहले मैंने देखिए इस पर सिंगल फोल्ड लगाया है अब देखिए आप इसे डबल करके इस पर फिर से एक सिलाई लगा देंगे आप कभी भी एक साथ सिलाई मत लगाईएगा नहीं तो वो अच्छा नहीं आता है सिलाई लगा दी है अब इसके बाद हमारे पर कहीं पर भी जूल नहीं आया है अब मैं इसको अपनी स्लीव को अटेज कर लूँगी तो यह आपको पता है कि यह हमारे सोल्डर का पार्ट है तो यहाँ पे अपनी सोल्डर के भी सेंटर पे रखोंगी और इस पे हम पूरे पे इसको पिन अप कर लेंगे कि अपने किसी भी पे सूट पे कुर्टी आप अपने किसी भी पे सूट पे कुर्टी आप कर लेंगे पे अपनी स्लीप को ऐसे टैच कर सकते हैं अब देखें पूरे पर मैं आप सलाई लगा दूंगी यह देखिए मैं आपको सलाई लगा के दिखा रही हूं कि हमें सलाई कैसे लगानी है अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज देखें मैंने अपनी स्लीप को पूरा टैच कर लिया है देखें कितनी प्यारी लग रही है यह बनने के बाद और इसका लोग बिलकुल चेंज हो चुका है आप इसे समर्ग सीजन में केरी कर सकते है इससे बहुत दीजाता अराम मिलता है अब देखें इससे आप किसी भी ब्लाउच पे सूट पर अटैच कर सकते है यह बहुत ही प्यारी लगती है और यह तो मेरी फैवरल्ट स्लीप्स है मैं इसे जालत तर अपने सूट्स में या ब्लाउस पे हमेसा लगाती हूँ इसको और अगर आपको भी ये अच्छी लगे तो आप मुझे जरूर बताईएगा कमेंट करके